Vivo display colour change setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि डिस्प्ले कलर आप कैसे चेंज कर सकते हैं वीवो फ़ोन के अंदर पे, ठीक है। तो दोस्तों यदि आपको भी डिस्प्ले कलर यहाँ पर चेंज करना है, रेड करना है या तो फिर किसी तरह का आपको कलर देना है स्क्रीन को, कुछ, आ, कुछ अलग सा आपको कलर सेट करना है, तो वो सब दोस्तों आज के इस वीडियो पर आपको देखने को मिल जाएगा। वीडियो को अंत तक देखें, मैं आपको यहाँ पर शो करके बताऊंगा डिस्प्ले कलर को चेंज कैसे किया जाते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, मेक श्योर कि चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ दोस्तों bell icon को भी क्लिक जरूर कर दीजिएगा। यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो दोस्तों वीडियो डिस्क्रिप्शन पर जाके आप चेकआउट कर सकते हैं, लिंक हमने दे रखा है, ठीक है। सबसे पहले चलिए सेटिंग पर जाते हैं। सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों स्क्रॉल डाउन करके आपको नीचे डिस्प्ले, यहाँ पर दोस्तों एक बार रुकिए, मैं देख लेता हूँ कहाँ पर आपको जाना है, ठीक है। डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस, ठीक है, डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस। उसके बाद दोस्तों यहीं पर हमें मिल जाते हैं कूल टेम्परेचर एडजस्टमेंट, आप देख सकते हैं कूल टेम्परेचर एडजस्टमेंट। तो आपको इसी सेटिंग के अंदर पे जाना होगा। यहाँ जाने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं आपका स्क्रीन लाइट कुछ इस प्रकार से चेंज होगा यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं वार्म पे जो है आपका स्क्रीन का जो कलर है वो पूरा रेडिश टाइप यहाँ पर हो जाते हैं। उसके बाद यदि आप डिफ़ॉल्ट करते हैं तो ब्लू हो जाते हैं, उसके बाद कूल करते हैं तो और भी ज़्यादा आपका स्क्रीन ब्लू हो जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ से दोस्तों अपना स्क्रीन कलर को चेंज कर सकते हैं। तो फिलहाल तो मैं इसको जो है यहाँ पर कूलर, कूल पे सेट कर देता हूँ। उसके बाद देखते हैं दूसरा कोई सेटिंग है या नहीं है डिस्प्ले कलर चेंज करने का। तो दूसरा सेटिंग जो है दोस्तों वो है आई प्रोटेक्शन। यदि आई, आई प्रोटेक्शन आप इनेबल करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपका स्क्रीन और भी ज़्यादा रेड हो जाते हैं और वार्म हो जाते हैं, ठीक है, आप देख सकते हैं। उसके बाद इसको बैक करते हैं और यहाँ डार्क मोड पे जाते हैं। तो डार्क मोड दोस्तों, डार्क मोड यदि आप ऑन करते हैं तो आपका स्क्रीन कलर यहाँ से भी चेंज हो जाएगा, ठीक है, आपका स्क्रीन कलर ब्लैक हो जाएगा। तो बस दोस्तों स्क्रीन कलर चेंज करने का यहाँ पर तीन ऑप्शन है। एक है कूल टेम्परेचर एडजस्टमेंट, दूसरा है आई प्रोटेक्शन, तीसरा वाला है डार्क मोड, ठीक है। तो इन सबसे आपका स्क्रीन कलर चेंज हो जाएगा। तो बस ये आप सेटिंग कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। आपको किसी और का भी सेटिंग चाहिए तो आप हमें comment सेक्शन पर comment करके बता सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.